हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज है सतुआन का दिन, चौदह अप्रैल। इस दिन हम सतुआन मनाते हैं। इसके लिए हम आज के दिन हम लोग सतुआ खाते हैं और इसे हम घर पे बनाएँगे आसान तरीके से। इसके लिए हमने ये सतुआ ले लिया है। ये जौ का सत्तू होता है और कई मिक्स होते हैं, ये नहीं पता मुझे, लेकिन जौ का होता है। इसमें हमने दो तीन चम्मच ले लिया है जौ। स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल दिया है और इसमें हम पानी डाल के इसके पहले नमक को हम मिक्स कर लेंगे और इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। बहुत ही टेस्टी लगता है सतुआन के दिन इसे खाइए सत्तू। और इसे हमने थोड़ा थोड़ा पानी करके एक आटे की डो की तरह तैयार करना है। और इसे हमने देखिए मिक्स कर लिया है और इसका हमें सॉफ्ट डो बनाना है, टाइट डो बिल्कुल नहीं बनाना है। और इसमें हम हल्का सा पानी और डालेंगे और इसे भी हम थोड़ा अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और इस तरह से हमारे सत्तू का डो तैयार हो गया है। अब इसकी हम छोटी छोटी ऐसे पीढ़ियाँ बना लेंगे
फुलौरी बनाए चिड़िया।
इस तरह से और इसे हम एक प्लेट में रख देंगे।
राम तपस्वी।
अब इसे हमने प्लेट में इस तरह से पीढ़ियाँ बना लिया है। अब इसके लिए हम चटनी पीसेंगे। इसमें हमने हरी मिर्च ले ली है और इसमें हमने धनिया की पत्ती डाल दी है और नमक डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक। और इसमें हम आधा एक नींबू गाड़ देंगे और इसे हमें मिक्सर में पीस लेना है। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाएँ, वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इस तरह से ये हमारी देखिए चटनी तैयार हो गई है। अब हम जो सत्तू है पिड़िया बनाए थे उसे हम रख देंगे। चटनी है, अचार है, आम का अचार है, प्याज भी रहता है, लेकिन इस समय नवरात्र चल रहे थे इसीलिए ना हमने चटनी में लहसुन डाला है ना अलग से प्याज खाया है। और इसे हमें बहुत ही अच्छा लगता है। आप इसे एक बार हमारे तरीके से बना के देखें और इसे आप पिड़िया को उठाएँगे और इसे चटनी में डिप करके और इसे खाना रहता है। चटनी में हम लगा लेंगे और इसे हम खा लेंगे। वीडियो हमारा अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और ये बताइए कि सत्तू, सतुआन के दिन सत्तू के कौन-कौन खाता है, हमें कमेंट में लिख के ज़रूर बताइएगा। और इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि पता चले कि सतुआन के दिन सत्तू कैसे खाया जाता है।
और इसे हमने चटनी के साथ खा लेना है। चलिए फिर मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। हमारे साथ यूँ ही बने रहें। धन्यवाद।